क्रेप्स यहां पता चलता है कि फिलिप के पैर पैरलाइज है जिसवरा से वो एक wheelchair का यूज करता है मैडी उसे उसके गैरिश की तरफ ले जा रही थी क्योंकि फिलिप वहां रोज कुछ नया बनाने की कोशिस करता रहता है आगे हमें बता चलता है कि फिलिप का भाई हंटर जो कि एक पुलिस ओफिसर है वो इस जगा को बेचना चाहता है लेगिन फिलिप इस बात के लिए राजी नहीं था और वो सेल लगे हुए बैनर भी मैडी से हटवा देता है इसके बाद हम देखते हैं कि उसने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए एक चीज मंगाई थी एक्सपेरिमेंट को देखकर हैरान होता है लेकिन वो उनसे इस बारे में कुछ नहीं कहता वो तीनों बात करी रहे होते हैं कि तभी यहां हंटर भी आ जाता है वो बैनर को नीचे पड़ा देखकर फिलिप से मना करता है कि वो फिर से बैनर ना हटाए तभी उन्हें कंट्रोल रूम से फोन आता है जिसमें उन्हें पता चलता है कि बीच के किनारे के वेल मचली मरी पड़ी है इसके बाद फ्लैनिगन और हंटर उसे देखने चले जाते हैं और मैडी भी अपनी घर की तरफ निकल जाती है आगे हम देखते हैं कि वेल की हालत काफी खराब है देखने से लग रहा था कि किसी ने उसे बुरी तरह खा कर पानी से बाहर कर दिया है उन दोनों को उसके पास से काफी बद्बू आ रहे थी हंटर को शक होता है कि ये एलियन्स का काम है उन्हें लगने लगता कि पानी में कुछ अजीब चीज जरूर है इसने एक वेल का ये हाल किया है इसके बार वो दोनों दोनों तरफ देखने के लिए चले जाते है अगले सीन में हम देखते हैं कि अभवो दोनों भाई अलग-अलग वैन में रहते हैं याणि उनके पास अपना घर नहीं है अपसे यहीं उनका घर है hunter office जाते वक्त पिज़ा का एक टुकडा बाहर फिंग देता है फिर हम देखते हैं कि एक केकड़ा वहां आकर उसे ले जाता है आगे हम फिलिप को देखते हैं जो अपनी स्कूल आया होता है उसे बाहर Maddy मिल जाती है जिसके साथ वो अंदर आ जाता है अपने बायलोजिकी क्लास में उन्हें एक बिल्ली की डैट बोडी पर प्रैक्टिकल करना था उनकी टीचर और कोई नहीं Maddy की मॉम मैन रहत ही होती है क्लास खत्मोने के बाद फिलिप को उसका फ्रेंड राडू मिलता है वो Maddy को अपने साथ डेट पर चलने को गयता है असल में कर उनके स्कूल में एक पार्टी होती है लेकिन वो से बताती है कि उसने फिलिप के साथ पहले ही डेट बुक कर दी है दूसरी तरफ Hunter को बीच पर एक कंकाल का हाथ मिलता है हम समझ जाते हैं कि ये उसी लड़के का हाथ है इससे हैं मुवी के सुरू में देख चुके हैं फिर वो खोन की निसानों का पीछा करते हो एक गुफामी आ जाते हैं Hunter उसमें अकेला ही जाता है जबकि Flanagan बाहर खड़ा होकर सिगरेट पीने लगता है Hunter को उसकी दूसरी साइड इंसानों के खाई हुए पैर मिलते हैं जिने देख कर वो घवरा जाता है तवी उसे वहाँ वही लड़की मिलती है जिससे हमने सुरू में देखा था उसकी एक आँख को केकड़े ने खा लिया था वो Hunter से बताती है कि ये सब केकड़ो ने किया है Hunter उस लड़की को देख कर ड़ जाता है और Flanagan को बुलानी लगता है अब रात में रूडो एक जगाँ पर अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ बैट कर डिंक करनी लगता है तब ही यहां कुछ केकड़े आ जाती है और उसके दोस्तों पर हमला कर देती है किसी तरह रूडो वहां से बचकर बहार आ जाता है अब रात में जब फिलिप गैरज में अपना काम कर रहा होता है तब ही Hunter उसके पास आता है और उसके काम को देखनी लगता है फिलिप उसे उसी लेजर वाली बैंट्री के वारे में बतानी लगता है कि यह काफी पावरफूल चीज है इसके वाद फिलिप अपने लिए उसी बैंट्री की मदद से एक गैजट तयार कर लेता है इससे वो चल पाए वो जैसे ही बैंट्री को उसमें फिट करता है वो चलने लगता है लेकिन कुछ देर में उसका बनाय हुआ गैजट ठीक से काम नहीं करता और वो अपने आप बंद हो जाता है फिलिप अपने एक्सपेरिमेंट से नाराज होकर वहां से बहार आ जाता है तब ही यहां मेडी अपनी मौम मैन रहत के साथ उससे मिलने आती है लेकिन वो नहीं रुकता वो आगे जाने लगता है फिर मेडी उसे देखने के लिए उसके पीछे चली जाती है इधर उसकी मौम की फोटोस देखने लगती है फिर हमें बता चलता है कि हंटर को अपनी स्कूल टाइम में मैंने रहत पर क्रस्ट था खेर इसके बाद वो दोनों बाहर आकर वॉक पर चले जाते हैं फिलिप सहर में आ जाता है जहां मैडी उसे समझाती है और सांथ कराती है दूसरी तरफ र राडू माइंड से थोड़ा कमजोर होता है इसी वरा से वो अजीब भीव करता है खेर पर रास्ते में उसे फिलिप और मेडी मिल जाते हैं वो उन्हें बताने लगता है कि अभी उन पर केकड़ों ने अटेक किया लेकिन दोनों उसकी बातों पर यकिन नहीं करते तब ही व अब फिलिप और हंटर अपनी वैन में सोने चले जाते हैं क्योंकि उन्हें कल एक डेट के लिए भी जाना था उन दोनों के वैन में जाने के बाद मैडी अपनी मॉम को लेगर फिलिप के गैज़ेट्स दिखाने लगती है दूसरी तरफ उराडू उस मरे हुए केकड़े के साथ बद तमीजी करने लगता है तभी उसके अंदर से अजीब तरहा का एक क्रीचर निकलता है और उस पर अटेक कर देता है यानि हम समझ पाती है कि ये केकड़े मरने के वाद एक दूसरी क्रीचर में बदल जाती है सुबहा में फिलैनिगन सिप के पास बैठा हुआ फिस सलता है कि मैडी की मॉम ने ही इस गैजट को रिपियर करके चलने लायक बना दिया था इसके बाद दोनों डांस करने लगते हैं हंटर भी यहां मैं रहत को ढूड़ने लगता है लेकिन तब यह उसे वहां एक केकड़ा दिख जाता है इसे देखकर वह काफी घवरा जाता है इसी वीच यहां मैं रहत भी आ जाती है अब वो दोनों भी सबके साथ मिलकर डांस करने लगते हैं कुछ दिरवाद म्यूजिक वाले आदमी के पास एक केकड़ा आ जाता है और उस पर अटैक करके उसे खानी लगता है सब यह देखकर काफी डढ़ जाते हैं मैं रहत उस आ से तरह वहां के सारे केकड़ों को माड़ देती है तवी उनमें से एक केकड़ा बड़े से क्रीचर में बदल जाता है इसे देखकर सब घवरा जाती है और फिर से भागनी लगते हैं हंटर फिलिप और बागी सब को लेकर एक सेफ कमरी में ले जानी लगता है लेकिन कर नहीं जाता और creature के सामने आकर खड़ा हो जाता है अब creature उस पर attack करने ही वाला था तभी वहाँ राडू आ जाता है और अपनी तलवार से attack करके उस creature को मार डालता है असल में राडू पिछली रात creature के हमले से बच गया था और यहां वो अब अपने दोस्तों को बचाने के लिए आ गया खेर इसके बाद वो स्कूल की लैब में आ जाते हैं जहां man rat उस creature के वारे में पता लगाने लगती है कि आखिर वो चीज है क्या उन्हें चेक करने पर पता चलता है कि यह काफी पुराने वक्त के केकड़े हैं और इस तरह के केकड़ों में काफी radiation हैं इसी वरा से यह इतने खतरनाक हैं इसके बाद hunter भी उन्हें कल वाले हाथसे के वारे में बताने लगता है जो कि एक whale के साथ हुआ था इसके बाद हमें पता चलता है कि यह creature तीन तरह के हैं पहले जो केकड़ों की तरह दिखते हैं दूसरे जो इंसान के size की हैं और आखिर में तीसरे जिन्होंने whale को खाया था और वो size में काफी ज्यादा बड़े हैं इसके बाद हम देखती हैं कि पूरे सहर में इनी creatures निया तंक मचा रखा है इससे काफी लोग मारे जा रहे हैं और वो लोगों को बूरी तरह मार कर खा रहे हैं अब hunter उन सब को garris के पास छोड़ देता है और खुद Flanagan को ढूंडने चला जाता है फिलिप उसे जाने से मना करता है लेकिन वो कहता है कि वो एक police officer है मुझे हाड नहीं मानने चाहिए ये मेरा फर्ज है इदर फिलिप को यकीन होता है कि वो creatures को मानने के लिए जरूर कुछ बना लेगा फिर वो अपने काम में लग जाता है वहीं दूसरी तरफ hunter Flanagan के घर उसे देखने जाता है लेकिन उस पर भी केकडोनी अटेक कर दिया था जिस वरा से अब वो मर गया hunter पर भी वो creature अटेक करने लगते हैं लेकिन वो जल्दी से वहाँ से बहार आ जाता है इदर गेरिस के बहार भी कई creatures आ जाते हैं जिने मानने के लिए राडू बहार आ जाता है और उनका ध्यान भटका कर अपने पीछे लगा लेता है मैंने रहत वी एक टूल की मदद से एक creature को मार देती है इसी वीच हम उसी बड़े creature को देखते हैं इसने whale को खाया था और अब वो सेहर की तरफ बढ़ रहा था सुबह होने तक फिलिप एक काफी बड़ा रोबोट बना देता है इससे वो बड़े वाले creature को मार पाए फिलिप खुद ही अपनी उस रोबोट के अंदर बैट कर उसे चला रहा था खैर अब वो उसी creature के पास जाकर उससे fight करने लगता है वो creature भी काफी powerful था इस वरा से वो जल्दी नहीं मरता वो उस रोबोट का एक हाथ तोड़ देता है जिसके बाद फिलिप अपने रोबोट की तलवार लेकर उस पर attack करने लगता है और उसका भी एक हाथ तोड़ देता है अब creature काफी गुसे में आ जाता है और वो रोबोट को नीचे गिरा देता है लेकिन तभी वहाँ hunter अपनी car लेकर आ जाता है और car को चलता हुँ छोड़कर पहाड़ी से creature के उपर हिट कर देता है इससे वो creature से हिट होकर blast हो जाती है इससे फिलिप को time मिल जाता है और वो उसी battery की मदद से laser activate करके उस creature को एक ही बार में मार देता है सब ये देखकर काफी खुस होते हैं कि फिलिप के रोबोट ने creature को मार दिया मैडी भी यह उसे किस करती है क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे अब मूवी के आखिर में हम देखते हैं कि फिलिप अपने रोबोट को फिर से रिपियर करके सहर के बाकी बड़े creature को मारने चला जाता है और इस बार उसके साथ मैडी भी होती है और इसी के साथ ये मूवी यही पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको इस मूवी की explanation पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बाकी मैं विलूँ आपसे न्यू वीडियो में तिल देन टेक केर, लव यू, बाई बाई